हेलो एवरीबड़ी, हेलो दोस्तों कैसे आप आज का जो टॉपिक मैं स्टार्ट कर रहा हूँ वह है इंकम फ्राम हाउस पॉपरटी आपका क्वेशन होगा सर इतने सारे हेट्स अफ इंकम है पीजीवीपी, सालरी या फिर कैपिल गेन बड़े-बड़े हेट्स अफ इंकम है ये छोड़के हम लोग इंकम फ्राम हाउस पॉपरटी क्यों स्टार्ट करें बड़ा सिंपल सी बात है हमें सिलाबस कंप्रेट भी करना समझना भी है और हमारे सिलाबस वास्थ होने के कारण हमारी एक स्ट्राइज होनी चीए कि जो बच्छे फाउंडेशन से है या जो पता ही नहीं है डारेक टाक्स होता क्या है तो उनके लिए ये इजी जाना चाहिए और सेकेंड लिए मोमेंटम पकड़े वो उन्हें समझें कांफिडेंस आया फिर हम बड़े टॉपिक की तरफ जा सकते हैं तो मैंने डिसाइड किया कि जो फटाफट हो सकते हैं कांपिट जिसकी एटेज भी अच्छी है आपको कांफिडेंस भी आ है वो टॉपिक हम लोग पहले कंपिट करेंगे टॉंट वरी सालरी पीजी बीपी और कैपिल गें भी हम लोग कंपिट करने वाले नेक्स्ट पॉइंट यह बहुत इंपॉइंट पॉइंट मैं रिक्वेस्ट करूंगा सबको कि प्लीज रिवाइज करो और अफकोर्स मैं तो नोट्स देने वाला हूँ मेरे चार्ट फॉर्म में नोट्स आएंगे मैं नोट्स दूंगा लेकिन आप अगर आप यह सुन रह प्लीज में लिखो अपने चार्ट बनाओ नोट्बुक में उतारो विकॉज आपको कॉंफिडेंस आएगा हैंगोर आएगा यह तो इसे आप सुनोगे और फिर दो घंडे के बाद भूल जाओगे तो बहुत जरूरी है आपने लिखना कम से कम जितने भी प्रैक्टिकल होगे वीडियो चाल रहा है आप देख रहे हो समझ रहे हो अफकोस तैस गुट लेकिन अगर आप साथ साथ क्या करो लिखो या होने की बाद देखने की बाद अब लिखो नोट्बुक लेके तो आपको हैंग और आएगा और नेक्स ताइम आपको रहागा कि यस यह मैंने और यह मैं रिटेंड कर पा रहा हूं तो रिटेंड करना बहुत जरूरी है आप लिखना भी सार्ट करो वैसे नोट तो मैं दूंगा डेफिनेटली आपको रॉफ में लिखना आपके लिखना सोच के समझ के लिखना और शॉर्क कर लिखा तो भी चलेगा तकि लिखना बना चार्जिंग सेक्शन का मतलब क्या होता है? बना चार्जिंग सेक्शन ये उस पर्टिकुलर हेरे के इंकम के ओपर इंकम टैक्स चार्च करता है वो income tax चार्ज करता है कैसे है देगे आपर charging section क्या कहता है यह कहता है section 22 कि अगर let's say section 22 कहता है कि अगर आपके पास house property है yes owner हो yes वो house property आप business या profession में use नहीं करे हो हाँ ये भी सही है और वो additional house property है आपके पास जिसमें आप नहीं रहते हो तो इसका भी answer यह सह तो भाई definitely of course उसके rental value के उपर आपको income tax देना पड़ेगा उसके rental value के उपर आपको income tax देना पड़ेगा लेगिन आप बोलोगे sir यहाँ पे तो rental value लिखा नहीं है sir यहाँ पे rental value नहीं लिखा यहाँ भी क्या लिखा है annual value very good, सही पकड़ा आपके तो आप लोगे sir annual value यह word जो है, वो use क्यों क्या है annual value का मतलब क्या है, simple was कि धिको अप rental income तो कमाओगे definitely अगर आपके पास extra house property है तो उसे आपको फाइदा मिलेगा अगर आप भाड़े पे चड़ाओगे लेकिन ऐसे भी लोग होते है जो rental value चल रही है, let's say for example, किसी flat की किसी area में 50,000 रुपीस rental value है, और बंदा अपने friend को 25,000 में क्या कर रहा है rain पे अपना घर let out कर रहा है तो government क्या कहेगी income tax क्या कहेगा भाई आप तो 25,000 में let out कर रहे हो, आप तो दो सी निवा रहे हो, लेकिन income tax value का नुक्सान हो रहा है, कैसे अगर 50 लेते उससे जो साल का income होता 6,000,000 लाइट, अब उससे 25 ले रहे हो, तो साल का जो income है, आपका उस property से होगा, अफकोस 3,000,000 तो government को tax क्या मिलेगा, कम मिलेगा, तो यहाँ पर दो चीज़े एक जो आप friendship नुभा रहे हो, या फिर आप government को जहासा दे रहे हो, तो government सब कुछ जानती है lawmaker जानते है कि यह ऐसा हो सकता है, इसलिए complete जो income from house property है वो depend नहीं करती, rental value के उपर वो depend करती है, fair rent reasonable rate out value of course standard rent ऐसे different different concept के उपर notional rent के उपर ऐसे rent के उपर, जो law के अनुसार calculate किया जाएगा, भले आपकी property उससे कम rent में let out हुई या नहीं हुई है of course आपको lawmaker ने लिखे हुए rent के हिसाफ से tax देना पड़ेगा, और वो income आपने कना है, यह माना जाएगा, और असा क्यों हम लोग यह section 23 में देखने वाले हैं, जब यहाँ पर annual value का करेंगे, calculate करेंगे, I hope understood very good, so फरसे एक बार sir section 22 क्या, section 22 क्याता कि, if you are having a house property you are the owner and as well as you are not doing a business or profession as a owner in that house property, then you got to pay income tax on the annual value of that house property I hope understood, very good अब फरसा इसको हम लोग detail में समझेंगे आप लोग इससमें detail में समझेंगे बहुत तो easy है, house property के annual value के उपर tax charge हो रहा है ने वीटा, house property में कौनसी कौनसी house property आ सकती है आ सकती है, और कौनसी house property नहीं आ सकती यह, of course आपको मालूम होना चाहिए राइट, so let us do it देखो यहापे house property में क्या आता है consisting of any building और land upper tenant there too आप इसको बोल सकते हैं सर्फ बिलिंग तो समझा land भी समझाएगी upper tenant क्या है upper tenant मतलब जो जमीन से जुड़ी हुई चीज़े है जैसे कि हमारा घर है घर के आजू-बाजू में जो आंगन है जुड़ा हुआ है कि नहीं, yes हमारा है कि नहीं, yes तो वो भी उस house property का क्या होगा हिस्सा होगा अगर हमारी building है हमारी society है तो हमारे of course society के अंदर जितनी भी जगह है compound के अंदर वो हमारे society हमारे house property का क्या part है I hope understood so जो हम भूल सकते है car parking है या backyard है या हमारा garden है जो भी हमारे society के एज़ गिल्ड है that is also belonging to us उसमें भी हमारा क्या हिस्सा है जैसे कि let's say for example आपकी building के उसके उपर आपका अधिकार नहीं है इस सारी चीज़े कुल मिलाके सब चीज़ों के उपर आपका right अधिकार क्या होता है create हो जाता है so sir land appurtenant मतलब क्या जमीन के साथ जो जो चीज़े चुड़ी है जिस जमीन के उपर आपका घर है वो भी house property के definition में आती है I hope understood very good आप लोगे sir ठीक है ये तो समझा अब house property में sir क्या क्या include होता है और क्या क्या include होता नहीं है house property में include होगा land surrounded by wall having roof कोई भी जमीन जिस पे अफकोस दिवार है जिस पे च्छत है वो house property आएगा house property में वो शामिल होगा और वो भी घर आएगा अफकोस जिस के उपर roof नहीं है कैसे for example stadium stadium के उपर roof नहीं होता च्छत नहीं होती है तो भी उसे commercial property house property माना जाता है I hope understood ठीक है तो फिर house property में ऐसी जमीन आती है जिसके उपर दिवार है च्छत है या नहीं है और जिससे जुड़ी हुई सारी चीज़े आंगन है बैक यार्ड है कार पार्किंग है swimming pool है whatever कारडन है जो आपके house property के land के उपर है जुड़ी हुए वो सारी चीज़े आपके house property का हिस्सा बन जाती है बनती है तो सर अगर हम लोग इस building work को थोड़ा extra detail में देखेंगे तो building work को कैसे define किया law maker ने law maker केते है कि building का मतलब क्या है bricks of course building जो बनी है bricks से ito से stone पत्थों से या even mud work अगर वो मिटी की भी बनी है of course वो घर है मिटी का भी बना है तो भी वो building है अगर वो घर है चाहे वो किसी मटल का बना है उसके उपर च्छत है चार दिवार है लोग उसमें रह सकते है बात खतम वो building है जरूनी है एक proper जो घर की तस्वीर हमारे मन में होती है वैसी होना चाहिए ओके next अब house property में residential और commercial house दोनों शामिल होते है residential पहले ही बोल दिया जिसके उपर roof है और commercial roof नहीं तो भी क्या समझा जाएगा house property है तीसरी बात permanent structure होना चाहिए जो सालों साल useful होना चाहिए अगर वो permanent structure है सालों साल useful हो सकता है तो yes house property है और house property में क्या शामिल होता है ये भी डिसकस हुआ है land appartinent to a building includes car parking and backyards of course तो land से जिस land के उपर जिस जमीन के उपर आपकी of course house property है उसके साथ साथ जो भी जुड़ा होगा car parking है swimming pool है जो भी area जुड़ा होगा वो आपके house property का part होगा लेकिन सर इसके बाद और एक pointer कि house property में कुछ चीज़े exclude होती है आप रगे सर कौन सी vacant land बहुत important है धान्मर को सर वाकेंट land क्यूँ because house property में घर होना चीज़े चार दिवारे होने चीज़े भले उस पे छथ हो या न हो चाहो दिवारे इटों से बने पत्तोरों से बने या मुट्टी से बने लेकिन दिवार होने चीज़े सिर्फ back in land ये house property में law maker में नहीं रखी है अगर आपकी जमीन है और आप नॉर्मली उसको भारे पे देते हो रेंटल पे देते हो लोग को let's say car parking करने के लिए या two wheeler पार्क करने के लिए या ठिरा लगाने के लिए आप उसको use करे हो तो रेंटल इंकम तो मिल रहा है लेंगे वो वेकेंड लैंड से मिल रहा है तो law maker केते है वो house property नहीं है इसलिए income from house property में नहीं आएगा because of course absence of wall, roof and of course permanent structure it is just a vacant land, bare land I hope understood लेकिन ये income जो है वो आपका charge होगा income from other sources या business income इसको कब बोलेंगे या आपका regular affair है या आप ये चीज़े करते हो तो या आपका business है तो इसे business income में of course रखा जाएगा लेकिन एक simple ले मान है और उसके पास vacant जगा है और वो किसी को क्या करता है उस जगा को of course भाड़े पे देता है, let out करता है तो उसका तो बिजनस नहीं है और वो किसी particular purpose के लिए let out नहीं करता है कभी वो parking के लिए देता है, let out करता है कभी वो ठिला लगाने के लिए let out करता है कभी वो किसी और चीज़ के लिए let out करता है तो वो उसका income किसे माना जाएगा income from other sources I hope understood, very good हाँ, और यहाँ पे house property में वो structure भी नहीं आएगा जो आधा अधूरा है जैसे की building work in progress अगर कोई building बं रही है, construction हो रहा है तो क्या वो house property में आएगा नहीं, क्योंकि वो incomplete है कोई building, कोई घर जैसे की demolist है हालाद बत्तर होंगे, खंडर जैसे तो ruined house मतलब क्या खंडर, of course जा पे कोई जाद नहीं सकता है, जा पे कोई रहता नहीं है तो बूजर वो भी house property कहलाता नहीं है तो I hope understood यहाँ तक आपको perfectly समझा होगा कि house property में क्या शामिल है और क्या शामिल नहीं है I hope understood, understood, come on so हम लोग अब जाएंगे हमारे next part के उपर let us go to the next part बना next part condition का क्या कहता है of course वो पूछ था आपको क्या आप owner हो अगर आप owner हो तो ही आपके annual value के उपर क्या होगा आपको income tax देना पड़ेगा है ना, तो अगर आप owner हो, तो owner में कौन कौन से लोग owner हो सकते हैं और ownership में ये deem owner भी include है तो owner अगर आप हो तो आपको तो annual value के उपर tax देना पड़ेगा लेकिन तो deem owner होगे तब भी आपको tax देना पड़ेगा तो ये important है ठीक से सुनो deem owner क्या है तो deem owner से पहले हम लोग देखते हैं कि ownership जो है या owner जो है वो तीन प्रकार के है पहला, पहला legal owner दूसरा beneficial owner और तीसरा deem owner आप लोग उसरा legal owner मतलब क्या जैसे कि अगर आपने घर लिया उसकी registry कर ये registration कर के लिया अपने नाम पे कर के लिया तो वो आपको legal owner beneficial owner मतलब for example किसी का घर आपने खरीद लिया आपका agreement बगरा सब कुछ हो गया आपने उसका पूरा पैसा भी दे दिया और आप उसके घर में रह रहे हो possession भी आपके पास है समझो ठीक से possession भी आपके पास है और आपको उस घर के सारे benefit मिल रहे है आप उसके उपर rent कमा रहे हो right या नहीं भी कमा रहे हो लेकिन possession आपके पास है जो भी benefit है उस घर के आप उठा रहे हो तो वो है आपका घर और आप उस घर के क्या हो beneficial owner I hope understood very good यह दो तो easy है legal owner, beneficial owner यह important है और इसको हम लोग को detail में समझना है Sir, कौन? deemed owner under section 27 इसमें सब section भी है लेकिन याद रखेंगी जरूती है आप 27 याद रखोगे तो भी चलेगा तो आज के lecture में दो section करेंगे charging section 22 and deemed owner 27 आपको याद हो जाएगा don't worry third deemed owner में कौन से कौन से owner आते है तो बटा deemed owner में सबसे पहला जो आता है वो है ऐसा owner ऐसा बंदा जिसने अपने house property को अपने spouse को या अपने minor child को क्या किया है transfer किया है कैसे? without adequate consideration आपका पहला question होगा सर्थ adequate consideration मतलब क्या? देखो अगर आप कोई घर खरीदना चाहते हो और उसकी price 1 CR है एक करोड है और आप उसको 20 लाफ में खरीदते हो क्योंकि वो सामने वाला जो है वो आपका relative है let's say पत्नी अपने पती से एक करोड का घर 20 लाफ में खरीदती है तो क्या lawmaker बोलेंगे? yes ma'am very good now you became the owner of course not वो नहीं बोलेंगे क्योंकि stand duty value से क्या market price से बहुत ही कम price ma'am दे रही है अपने हजबन को तो without advocate consideration मतलब जो price चल दी है जो stand duty value चल दी है उससे कम की price में जब आप खरीदते हो तो उसे कहते है without advocate consideration I hope I understood very good आप second question करोगे जो foundation के बच्चे में भी शायद उनकुमाल नहीं होगा सब spouse क्या होता है spouse होता है पती के लिए पत्नी और पत्नी के लिए पत्ती I hope I understood पत्नी भी अपने of course पती को घर transfer कर सकती है if she is a wealthy of course financially strong जरी नहीं है पती अपने पत्नी को क्या करे transfer करे so ये दो वर्ड जो है advocate, consideration and spouse समझा है तुम्हें आगे बढ़ो चलो तो हम लोग क्या देख रहे है deemed owner अब मैं example लेता हूँ Mr. सुखी जो है उन्हेंने क्या किया उनके पास of course एक घर पहले से था उन्हें और एक घर क्या किया purchase किया इंकम कितना है दस लाक तो वो दुखी हो गए दुखी क्यों हो गए क्योंकि और चार लाक इंकम हो जाएगा चार थोड़ी ना 40,000 की इसाफ से देखेंगे तो करीबन पास लाक रिप्या उनका और इंकम हो जाएगा तो सुखी नहीं क्या किया सिंपल सी बात की वो अपने पत्नी को उन्हेंने घर क्या किया बीज दिया कितने में एक क्रूर का घर 20,000,000 है तो अब उनकी पत्नी क्या होगी कागज पीपर के उपर ओनर हो गई अब वो इंकम उनका हो गया अब शुकी बहुत शुकी होए क्यों बिकाज अब उनके पत्नी के उपर ओट टैक्स लाबड़ी आएगी अड़ाय लाग का अफ़कोस उसके उपर तो टैक्स एग्जेंशन मिलेगा टैक्स एबल तो नहीं है तो ऐसे वो क्या कर रहे है गौर्मिन के साथ इंकम टैक्स के साथ खेल रहे है तो लौमेकर ने भी लिख दिया सुकी को दुखी बनाने के लिए कि भाई साब अगर आप पत्नी हो और पत्नी के नाम पे या पत्नी हो और पत्नी के नाम पे विदाउट अड़ेकेट कंसेडरेशन आपका घर ट्रांसफर कआ रहे हो Of course तो वो घर आपके पत्नी का या फिर आपे पत्नी का जिसको ट्रांसटर किया है आपके स्पाउज का नहीं माना जाएगा आपका माना जाएगा आप उसके क्या होगे Deemed Owner I hope understood Yes तो जिसने भी टांफर किया, उसने without advocate आपने स्पाउस को टांफर किया थो वो घर उसके स्पाउस का नहीं माना जाएगा, वो घर माना जाएगा उसका जिसने टांफर किया, टांफरर का, और उसको उस गर के या house property के tax देना पड़ेगा टिंक सर यहाँ पर क्या लिखा not on account of agreement to leave apart हाँ अगर पती पत्नी में जगरा हुआ और जरम जरम का उन्हें रिष्टा तोड़ दिया उन्हें अलग रहने का निर्ने लिया डावर्स हुआ और उसके कंडिशन के अनुसार डावर्स की कंडिशन के अनुसार राइट as per the rule of the court तो फिर होगा क्या क्या पत्नी का income उस house property का पती का माहा जाएगा answer is no क्योंकि उन्हें agreement हुआ है to leave apart तो simple सी बात है अगर पती अपने पत्नी को घर ट्रांस्वर करता है without consideration या even without advocate consideration क्योंकि दोने ने अलग होने का decision लिया उन्हों में divorce हुआ और दोनों एक साथ रहने वाले नहीं है उस case में उस case में पती ट्रांस्फरर ये दीम ओनर नहीं कहलाईगा I hope understood very good वैसी कैसे अगर कोई भी बंदा of course अपने minor child के नाम पे अपनी खुब की house property ट्रांस्फर कर रहा है क्यूँ अपने tax liability को बचाने के लिए right तो वो भी उस दीम ओनर के definition में आ जाएगा उसे ही माना जाएगा वो ट्रांस्फरर रियल ओनर है और आपको तो मालू मैं clubbing provisions जो आप देखने वाले हो next clubbing provision में minor के नाम पे भले आपने property की लेकिन उसका income उसके parent के income में क्या होता है जूर जाता है तो वैसे तो minor के नाम पे आप अगर ट्रांस्फर करोगे तो उसका कुछ फाइदा नहीं है लेकिन यहाँ पे चीज समझनी बहुत ज़री है not a married daughter तो इसको हम लोग simple समझते हैं कि अगर आप transferor हो और minor child के नाम पे आपने house property कर दी ठीक है ना तो वो house property आपकी समझी जाएगी आप उसके dean owner क्यालाओगी लेकिन अगर वो minor child अगर आपकी लड़की है उसका आपने ब्याह किया तब उस case में transferor उसका पीता या फिर अफकोस उसकी जो mother है वो उस property के dean owner नहीं होंगे वही बच्ची जो होगी वो क्या किलाई जाएगी owner किलाई जाएगी और उसके हाथ में क्या होगा tax अफकोस आएगा अगर आप transfer करके हो property minor child के नाम पे और उसकी marriage नहीं हुई तो जो transfer है उसकी हाथ में taxable होगा सही और अगर उसकी marriage हो चुकी है तो उसकी हाथ में transfer होगा sorry उसकी हाथ में taxable होगा right, again perfect तो यहां तक आपको समझा होगा transfer of house property without adequate consideration next जाएंगे हम लोग dean owner में आगे dean owner में आगे example कौन सा है holder of impartiable estate sir आप बोलोगे holder of impartiable estate मतब क्या बिटा मैं एक example होगा ठीक से सुना होगा joint Hindu family नाम तो सुना होगा joint Hindu family जो है वो 12 में भी concept आपका clear हुआ तो joint Hindu family में suppose मैं हूँ मेरे भाई साहब है जो हमी पापा हम लोग सब है तो joint Hindu family का हिसाब क्या होता है कि joint Hindu family में जो tax return भरता है वो joint Hindu family भरती है जो भी property होती है वो joint Hindu family के नाम पे होती है मैं return नहीं भरूँगा मेरे बड़े बाई साहब return नहीं भरेंगे return कौन भरेगा? joint Hindu family ठीक है करता है वो sign करेंगे ठीक है वो तो ठीक है लेकिन वहाँ पर entity को नहीं वहाँ पर person को नहीं of course joint Hindu family I hope understood तो joint Hindu family के अक्तयार में joint Hindu family के पास जितनी भी property है वो joint Hindu family की है बड़े बड़े बाई साहब का खुद का अलग घर हो मेरा खुद का अलग घर हो मेरे पास जमीन हो उनकी पास जमीन हो अलिगे नहीं लेकिन वो जमीन वो घर वो भले हम लोग उसके real owner हो लेकिन उसकी ownership किसके नाम पे as per the law माने जाएगी joint Hindu family के नाम माने जाएगी I hope understood और उसको हम लोग divide नहीं कर सकते है उसको हम लोग अलग अलग हमारी property है यह बता नहीं सकते है जब तक हम लोग of course partition नहीं करते तो यहाँ पे उस property का owner किसको माना जाएगा dem owner हमारे joint Hindu family को everybody understood very good sir next कौन सा example है but a member of cooperative society company या association of person मैं इसको समझाता हूँ जैसे कि हम लोग कुछ एक की साथ काम करने वाले हम लोग friends है 40-50 लोग है हम लोग और हम लोग ने समझा कि हम लोग एक साथ रहते है ठीक है तो एक साथ रहने के लिए हम लोग ने cooperative society हमारे नाम पे क्या की रेश्टर की और government से गौहर की कि हमें cooperative society के नाम पे जगत आए follow up करने के बाद जगर भी मिली तो cooperative society को जगर मिली और मेरी वहाँ पे का करेगी building concert करेगी जिसमें मेरा भी वहाँ पे घर होगा ठीक है ना तो मैं cooperative society का member हूँ तो वह जो घर है वह जो जगर है वह जो building है वैसे तो किसके नाम पे अगर legally समझागा है तो किसके नाम पे cooperative society के नाम पे लेकिन मेरी वहाँ पे membership है और मैं उस cooperative society का member हूँ उस नाते से उस घर का मेरे घर का मैं कौन हूँ deemed owner हूँ legally वह owner है लेकिन deemed owner किसको माना जाएगा मुझे उस घर का जिस घर को मैंने purchase किया मैंने contribute किया तो वहाँ लिगल ओनर तो कोन है corporate society लेकिन मुझे क्या माना जाएगा deemed owner उस घर के लिए और उस घर का जो भी income है उस के लिए मैं responsible हूँगा tax pay करने के लिए चलो आगे बढ़ते है next deemed owner मैं है person purchase property regarded as deemed owner थोड़ा मैं इसको detainable time देखो लोग बहुत smart होता है कैसे हमारे आपे transfer of property act है क्या बला transfer of property act अगर आप कोई भी घर purchase करते हो तो agreement to of course उसमें sell होगा उसमें registry होगी आप convince did करोगे property आपके नाम पे होगी यह सब process होती है लेकिन कुछ लिए प्या करते हैं property की पूरी price भी दे लेते हैं bar को bar से उस property का उस घर का position भी ले लेते हैं उस property के सारे benefit भी enjoy करने लेने लगते हैं बहुत सारे benefit जो भी है enjoy करते हैं वैसे तो legally कहे तो जो seller था अभी भी government के दफ्तर में काज़ात के उपर उसी का नाम है वही owner है लेकिन benefit को उठा रहा है जिसने सारे पैसे दी हैं और पुरा position ले लिया वह उठा रहा है तो फिर सरकार को मालूम है यह बंदा ऐसे पॉपर्टी को चार दो महने रखेगा और और higher price पे क्या करेगा base देगा जैसे कि उसको मुनाफ़ा हो उसका of course फाइदा हो profit हो लेकिन यहाँ पे नुकसान किसका हो रहा है government का तो lawmaker ने यहाँ पे income tax में लिख दिया section 27 में जो भाई जो भी लगती है जिसने property purchase की है possession लिया है पूरा benefit उठा रहा है बले उसके नाम पे property हो या नहीं हो उसी को क्या समझा जाएगा deemed owner आई बाद समझ में और जो भी benefit वो उठा रहा है उस annual value के उपर चाहे वो rental पे दे ना दे उसके उपर उसे tax भरना पड़ेगा I hope understood very good last but not the list very important person acquires building or part thereof for at least a period of 12 years lawmaker में लिखा है not less than 12 years तो not less than मतली क्या है at least ठीक है मैं एक example देता हूँ जैसे की हम लोगों को office चाहिए और office हमें नरीमन पॉइंट में चीए आपको मालो है नरीमन पॉइंट में definitely बहुती highly priced of course offices होते है तो definitely हम लोग खरीद तो नहीं पाएंगे तो हम लोग क्या करेंगे lease पे लेंगे हम लोग lease रेंटल देंगे तो जिससे भी lease पे हम लोगों ने लिया पता है वो हम से कितने साल का maximum agreement करेगा पता है 11 साल का सर ऐसा क्यों ऐसा इस लिए कि कि lawmaker ने लिग दिया कि आप किसी भी property को 12 साल के लिए lease पे लेते हो agreement करके तो उसका उनर वो जो legal owner है वो नहीं होगा आप होंगे जिसने lease पे उपर क्या किये property ली है I hope understood और इसी लिए practical life में लोग 12 साल के नीचे काई क्या करते है सामने वाले को lease agreement कर देते है क्योंकि 12 साल जो उससे जाना होगा तो जो lease है जिसने lease के उपर अफकोस property ली है वही क्या बन जाता है owner, dim owner और उसके आनिल वैली के उपर सरकार अफकोस क्या चार्ज करती है tax तो मैं अफकोस hope करता हूँ आशा करता हूँ कि dim owner concept आपको समझा होगा अगर shortner भी आ गए तो definitely आप shortner अराम से लिख सकते हो next sir third condition तो third condition कान सी है not used for business or profession by its owner मतलब अगर आप house property के owner हो ठीक है अगर उस house property को अगर उस house property को आप अपने business या अपने profession के लिए use करे हो अगर answer yes है तो उसके उपर उसके उपर आपको tax देने की जुरहत नहीं है आप लोगे सर्द नहीं समझा अगे ठीक है मैं समझाता हूँ देखो आपके पास एक घर है ठीक है और आप लड़से आप CA में हो आप practice करे हो चलो ये भी ठीक है और आपका खुद का घर आप आपके profession के लिए क्या करे हो यूज करे हो तो government उस property के annual value के पर tax charge क्यों नहीं करती क्या आपका question होगा बड़ा इसलिए because आप profession से तो कमा होगे business करोगे अपना खुद का तो उससे भी कमा होगे तो वो जो income है वो automatically क्या होने वाला है taxable तो होने वाला है तो अलग से definitely government उसको house property में लेकिए उसकी annual value अलग से calculate करके tax आप से लेना नहीं चाहती है क्यों उससे पता है आप profession करे है आप business करे हो अगर आप दिखा रहे हो कि मैं अपने house property में profession कर रहा हूँ तो इसकी annual value मत लो अगर आप दिखा रहे हो तो government पुछेगी तो भाई साब चलो आप आपकी professional business के income के उपर tax पे कर दो तो वहाँ से चूठा तो यहाँ पे पकड़ा तो इस चूठ आपको क्या सब्ज़ना है कि आपकी खुद की house property है आप owner हो उसमें आप खुद का business या profession कर रहे हो तो उसके annual value के उपर section 22 में income tax नहीं लगेगा क्यों नहीं कि वैसे ही business या profession के income के उपर tax लगने माला है clear? आगे जाओ? ठीक है next that if owner uses for लेकिन अगर ये owner जो है वो वो घर या वो जगह या वो building वो structure वो office जो भी है वो use करता है किसके लिए letting out to employees या letting out to government agencies या letting out to ancillary units तो उस house property का उस office का जो भी होगा income annual value की करफ से of course जो income आएगा वो income annual value में चार्ज नहीं होगा वो income annual value नहीं समझा जाएगा उस income को चार्ज किया जाएगा PGP में आप वो लोगे नहीं सर्द नहीं समझा क्या बोल रहे हूं? ठीक है चलो मैं समझाता हूं हम लोग फैक्टरी के owner है अजुम करो कि हमारे पास फैक्टरी है और हमारे फैक्टरी के इल गित बहुत बड़ी जगह है आपको में फैक्टरी जो होती है उसके मालिक चाहते कि उनके जो employees है काम पर जल्दी आए ठीक से आए और अफकोर अच्छा काम करें तो बहुत सारे आपना देखा होगा फैक्टरी इस तो होती है आपके शहर के बाहर रिमोट एरियास में तो वहाँ पे जाना लोग के लिए जातर टाइम कंजमिंग होता है तो फैक्टरी मालिक क्या करते है अपने ही फैक्टरी के इल गित हाउसिंग कॉंप्लेक्स का निर्मान करवाता है और वर्कर को वहाँ पे फ्लाट जो है घर जो है दिलाते है तो अब यह जो बिल्डिंग भी है बिल्डिंग भी है वो फैक्टरी ओनर की है घर तो फैक्टरी ओनर का है लेकिन दिया किसको है अफकोर्स employees को तो आप बोलों कि sir अगर employees को दिया है तो employees से भड़ा लेता रहेगा तो जो भी कम भड़ा ले जाता भड़ा ले तो यह तो income from house property में आना चीए नहीं बीटा, lawmaker यह सोचता है क्योंकि आपने यह जो building बांदी यह जो घर उनको दिया यह आपके business को smooth करने के लिए दिया आपके business को definitely अच्छा करने के लिए दिया उससे आपके business को हल्प होगी और यह सीधा income आपके business को benefit पहुचा रहा है इसलिए इसलिए आप जो हो अगर owner हो और अगर आपने उस house property को अपने employees को देखे रखा है और उससे आपको जो income हो रही है वो section 22 में हागी तो वो income सीधे कहाँ पहुच जुच जाएगी profit and gain from business और profession में जुच जाएगी I hope I understood very good दूसरा example अगर suppose remote area में आपका factory है और वहाँ पे definitely डर तो बहुत जादा अलग चीदों का होता है तो police station के लिए क्या किया आपने जगह दे दी और उनसे जो भी rent मिल रहा है तो मुझे बो वो police station से security आपको ज़्यादा मिलेगी यस आपकी business को सुझदा होगी यस तो वो भी क्या होगा आपका income जो भी rental income है वो house property में नहीं आएगा वो आपके business में आएगा तो कि अपने business को आप secure करे हो और एक example जैसे nationalized bank है aid girl bank नहीं है आपको banking transaction करने है आपने bank को जगह rental पे दे दी वो भी rental किस में आएगा पीजी बीपी में क्योंकि आप government की किसी भी agency को जगह देते हो तो वो अपनी सुईधा के लिए देते हो long term धान रखे कि आपको उसका कैसे फाइदा होगा तो आपके business के दिश्चिकों से आप सुचते हो उसको फाइदा पोचाने के लिए आप rental पे देते हो तो वो income from house property में आएगा का पे आएगा definitely वो आएगा PG BP में next and last अगर आप house property के owner हो लेहिन आपकी factory भी है और उस factory के इर्गित बहुत जगा है factory तो आपकी है और बहुत जगा है और आपको कुछ spell parts की जरुत है तो जो बंदा spell parts factory वाला कोई दुसरा बंदा है उसको आप क्या करते हो अपने जमीन पे लाते हो और उसको कहते हो चलो यहाँ पे factory बनाते है और collaboration करके बनाते है तो आप आपके जमीन के उपर extra और एक factory of course बना देते हो किसी दूसरे आदम के साथ और contribution में वो factory चालो करते हो क्योंकि वहाँ से जो आपको spare parts होंगे या material होगा direct app के factory में आएगा cost भी कम होगी और आपका business उसको फाइदा भी होगा तो जो ancillary unit है आपका sub unit है जिसमें आप money हो अगर उससे भी rent आता है उससे भी rent आता है तो आपका income from house property में नहीं समझा जाएगा वो आपके profit or gain from business and profession में add किया जाएगा because वो आपके business को सहुलियत दे रहा है आपके business को smooth चलाने के लिए help कर रहा है आपकी profitability बढ़ा रहा है I hope understood next Sir, यहाँ पे let's say यह जो example दे रहा हूँ बहुत important है Finance Act 2017 में of course यह important decision आया था अभी आपको इतना सारा याद दिखना यह concept याद रखनी है concept क्या मान लोग कि हम लोग developers है या हम लोग ऐसे लोग है जो house properties क्या करते है purchase करते है अक्वार करते है या फिर बनाते है एक तो बानते है या फिर purchase करते है और उससे हम लोग let out करते भाड़े पे रहते है let out करते है भाड़े पे रहते है तो अपना काम ही क्या है भाई पर्चेस करना या बनवाना और भाड़े पे देना तो वो जो income है वो of course वो कहाँ पर आएगा income from house property कहाँ पर आएगा income from house property लेकिन अगर उसी property को हम लोग जब sell करेंगे तो वो कहाँ पर आएगा PGBP आप बोलोगे सर ये तो समझा income from house property में आएगा क्योंकि वो जो builder है वो जो acquire कर रहा है purchase कर रहा है house property का owner है वो अभी भाड़े पर दे रहा है लेट आउट कर रहा है तो income from house property में आएगा ये तो समझा लेकिन वो अगर बेचेगा तो ये PGBP में क्यों आएगा capital gain में क्यों नहीं आएगा पर ये PGBP में इसनी आएगा because acquire करना या construct करना और बेचना उसका क्या business है he does it regularly, consistently it's his practice वो उसका business है और इसलिए वो जो उसका business है उसमें वो अगर sell करता है तो वो capital gain में चार्ज नहीं होगा कहां पर चार्ज होगा PGBP में चार्ज होगा तो I hope आपकी सारी concept यहां पर clear है और definitely आपको ये सुन के समझ के मज़ा आया होगा और आया होगा तो please एक like तो बनता है हर एक इन एक like देना है कि जैसे कि मैं next time फड़ा फट आपके लिए क्या करो वीडियो बनाओ और हम लोगे इस syllabus भी complete करे एक बात बोता हूँ direct tax को डरिये मत बहुत interesting है बहुती interesting है आपका career उसमें बन सकता है आपका खुद का जो life है उसे सवर सकता है इस knowledge से तो please कि दिवान में रखके मत पढ़ो बहुत लेंदी है बहुत difficult है दिवान में यह लोग बहुत easy है और इसको interesting तो मैं बनाने की कोशिश करा हूँ आप लिखना start करो right आप लिखना start करो और लिखा हुआ अपना भी पढ़ो तो आपके चेहन में आपके mind में written होगा और बटा जिसने भी अभी तक subscribe नहीं किया है बहुत ना इसाफी है बहुत ना इसाफी है You must subscribe and you must share सबके साथ share करो क्योंकि फाइदा सबका हो और आपका भी हो और फिख मेरा इतना ही फाइदा करो बटा एक like करो Have you understood? Thank you boss See you then, bye